Hello everyone, IITian trader family में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Wednesday के दिन मार्केट किस प्रकार से काम करने वाला है, Wednesday के दिन Nifty bank nifty के सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लेवल क्या होने वाले हैं और इस गिरावट के अंदर कहां पे मार्केट सपोर्ट ले सकता है, क्या यहां से ये नीचे ही जा सक, जाने वाला है या फिर यहां से रिवर्स करके आ सकता है। जो मिड कैप है, स्मॉल कैप है, उनके अंदर आपको क्या करना चाहिए, तो ये सभी जानकारी इस वीडियो के अंदर आपको मिलने वाली है। तो पूरा वीडियो आपको देखना है, चीजें आपको तभी समझ में आएंगी। अब चलते हैं और आगे बढ़ते हैं, लेकिन अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लो। टेलीग्राम चैनल एंड जो व्हाट्सएप ग्रुप है दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाकर के आप ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि वहां पे आपको सभी प्रकार की अपडेट भी मिलती है और साथ में आप हमसे अपने ट्रेड के बारे में डिस्कस भी कर सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हो, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब चलते हैं चार्ट के ऊपर और देख लेते हैं किस तरीके से काम यहाँ पे होकर के गया है। तो आप देख सकते हो कि मार्केट ने ये वाली जो सपोर्ट वाली ट्रेंड लाइन थी, ठीक है, यहाँ पे इसको ब्रेकडाउन दिया, तब हमने यहाँ पे ये अपर साइड के अंदर एक resistance zone and down side के अंदर ये एक सपोर्ट जोन है वो यहाँ पे ड्रॉ की थी। और अब यहाँ पे क्या किया है, हमने बात की थी कि ये इस जोन के अंदर क्या कर सकता है, यहाँ पे काम कर सकता है और उसके बाद में ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन देने वाला है। अब इसने ब्रेकडाउन किया है। अब ब्रेकडाउन किस तरीके से किया, यहां से गिरा, उसके बाद में वापस अपसाइड, फिर से नीचे, फिर अपसाइड, तो यहां पे ये नीचे आ गया है। अब ये वाला जो न्यू एक यहाँ पे स्विंग हाई बना, उसने प्रीवियस वाले स्विंग हाई को कट नहीं किया है और ये जो स्विंग लो है उसको कट कर दिया है, ये वाला स्विंग लो है उसको कट कर दिया है। अब यहाँ पे ये वाली जो कैंडल है वो ही ब्रेकडाउन करके चली गई थी, तो ब्रेकडाउन करके चली गई थी तो यहाँ पे गैप डाउन ओपनिंग होती है और ये ऊपर तक बाउंस लेता है। तब हमने यहाँ पे कल बात की थी कि अगर यहां से ये अपसाइड बनती है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन यहां पे अगर ये आकर के ऊपर जाकर के रेजिस्टेंस फेस करके नीचे गिरा तो फिर इसके अंदर एक अच्छी खासी सेलिंग है वो हो सकती है। अब यहाँ पे दो कंडीशन बन सकती हैं, एक 90% केस है और एक 10% का केस है। 90% के अंदर डाउन साइड बन सकती है और 10% में अप साइड बन सकती है। क्यों बन सकती है, देखो यहाँ पे पूरा का पूरा मार्केट है वो अब सेल साइड के अंदर आ चुका है। आपको पता है कि यहाँ पे इसने क्या किया है, ये जो आप देख सकते हो कि सपोर्ट के पास में इसने क्या किया, कंसोलिडेशन किया, उसके बाद में बाउंस लिया, ठीक है, उसके बाद में ब्रेकडाउन किया, उसके बाद में ब्रेकडाउन के बाद में पूरा रिटेस्ट किया है, ठीक है, रिटेस्ट किया है और फिर लो को ब्रेक कर दिया है। तो यहां पे मानना यह होगा, इतनी सारी कंडीशंस बन गई तो मानना यह होगा कि यहां से मार्केट के अंदर डाउन साइड बननी चाहिए और यहां से बन भी सकती है, पूरे चांसेस हैं कि ये डाउन साइड बनेगी।
अब यहाँ पे टेन टेन परसेंट अपसाइड कहाँ से हो सकती है, इसका एक यहाँ पे साइकोलॉजिकल लेवल है, ठीक है। साइकोलॉजिकल लेवल्स की हम बात करें, साइकोलॉजिकल क्या चीज मैं बोलूंगा, लेवल छोड़ दीजिए, क्या चीज है यहाँ पे। देखो सब लोग हैं वो क्या है यहाँ पे नेगेटिव है कि यहां से मार्केट गिर जाएगा। लेवल्स सबके सामने, चार्ट भी सभी देख रहे हैं, ठीक है, कि यहां से गिरेगा। तो जब मार्केट के अंदर यहाँ पे 90% प्रोबेबिलिटी के चांसेस होते हैं तो मार्केट उसके एक से दो दिन के अंदर उस चीज को नहीं करता है, ठीक है। ध्यान से देखिए, करेगा, गिरेगा, लेकिन एक से दो दिन के अंदर नहीं करता है। वहां पे मार्केट जस्ट लोगों को फंसाने का काम करता है। लोग यहाँ पे सेल साइड के अंदर आ जाएंगे और मार्केट उन सब लोगों के सेल साइड वालों के यहाँ पे जो स्टॉप लॉस हैं वो हिट करवाने के लिए पूरा का पूरा रिवर्स करके अपसाइड दिखा सकता है। तो मेरा चांसेस ये हैं कि यहां से एक अपसाइड रिकवरी बन सकती है, क्योंकि सब लोग यहाँ पे क्या हो गए, यहाँ पे सेल के अंदर एक कन्वर्ट है वो हो चुके हैं, बायर्स नहीं आ रहे हैं। इस टाइम पे अगर हम बात करें तो आप देख सकते हो कि पीएमएस है, ठीक है, पोर्टफोलियो जो मैनेजमेंट सर्विस है, उन्होंने यहाँ पे सेल करना स्टार्ट कर दिया है। एफआईआई वाले पहले से सेल कर रहे हैं, डीआईआई ने भी यहाँ पे क्या कर लिया है, एकदम होल्ड कर दिया है। रिटेलर्स की हम बात करें रिटेल के अंदर, ठीक है, सॉरी रिटेल के अंदर यहाँ पे हम बात करें तो वो भी होल्ड के ऊपर है। तो यहाँ पे अभी क्या हो रहा है कि जो मैंने पहले भी बोला था कई बार कि जो यहाँ पे बाइंग का लैक है, ठीक है, बाई नहीं हो रहा है, ठीक है, बाइंग है, लैक ऑफ बाइंग है वो हो रहा है। तो उस चक्कर के अंदर क्या हुआ, मार्केट के अंदर रिकवरी है वो नहीं आ रही और सस्टेन नहीं कर रही। तो मार्केट यहाँ पे क्या हो रहा है, जो सेल ऑन राइज है, ठीक है, सेल ऑन राइज का मार्केट बना हुआ है। तो इस चक्कर के अंदर यहाँ पे क्या हो रहा है, ये गिर सकता है, लेकिन टेन परसेंटेज यहाँ पे चांसेस है कि एक से दो दिन के अंदर ये एक रिकवरी दिखा सकता है। अब क्यों दिखा सकता है, क्योंकि पहले भी मार्केट के अंदर ऐसा हुआ है कि ये गिरा है, यहां से नीचे आया है, अब ये वापस अपसाइड जा सकता है सिर्फ यहां तक, ठीक है, और फिर ये गिरेगा, ये लो भी ब्रेक हो सकता है, ये चीज हो सकती है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। क्योंकि एक डेटा फैक्टर आप देखिए, 2021 का चार्ट आप देखोगे जाकर के पीछे देखो, अगर मैं करूंगा तो यहाँ पे ये चीज डिलीट हो जाएगी। तो यहाँ पे 2021 के अंदर जब पहली बार मार्केट है वो 18,600 के करीबन गया, तो मार्केट वहां से टच करके नीचे के अंदर यहाँ पे करेक्शन मोड के अंदर आया, और उस करेक्शन मोड के अंदर आप देख सकते हो कि 15,300 से लेकर के 15,200 की रेंज के अंदर आया था, और यहाँ पे ऑलमोस्ट 18% की गिरावट हुई। तो इसका मीनिंग ये नहीं है कि मार्केट यहाँ से एक काफी अच्छी बुल रन के अंदर था, ठीक है, बुल रन के अंदर था और मार्केट एक डायरेक्शन के अंदर जा रहा था, तो उसमें करेक्शन नहीं हो सकती। तो ये करेक्शन यहाँ पे हेल्दी करेक्शन होती है। यहाँ पे अभी भी बुल रन मार्केट है। क्या इंडिया का मार्केट यहाँ पे थम गया है, क्या यहाँ से नहीं जाने वाला है, क्या कंपनियां खत्म हो गई, क्या सेचुरेशन के अंदर आ गई? तो ये सब चीजें नहीं हुई हैं। ये एक लॉन्ग टर्म का बुल रन है, ठीक है, लॉन्ग टर्म का बुल रन है।
और लॉन्ग टर्म के बुल रन के अंदर ऐसी चीजें होती रहती हैं कि यहाँ पे आपको एकदम डराया जाएगा, आपकी सांस अटकाई जाएगी और फिर वहां से बाइंग आएगी, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, क्या बताना चाहूंगा कि आप देख सकते हो कि जो यहाँ पे इंडिया के अंदर आप देखोगे तो कोई भी यहाँ पे कोई बड़ा पॉजिटिव या फिर नेगेटिव ट्रिगर नहीं है, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे Q2 के जो रिजल्ट्स हैं, ठीक है, वो यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं। और यहाँ पे कंपनियों के अंदर जो वैल्यूएशन के प्रॉब्लम्स थे वो आप देखोगे तो वो यहाँ पे उनके चलते मार्केट गिरा। अब आप देखो मैंने Q2 का यहाँ पे बेस है वो शिफ्ट हो चुका है, इसलिए रिजल्ट्स अच्छे नहीं आ रहे। ऐसा नहीं है कि कंपनियां यहाँ पे प्रॉफिट नहीं कर पा रही है, प्रॉफिट कर रही हैं, पहले के बराबर कर रही हैं, पहले से ज्यादा भी कर रही हैं, लेकिन पहले से बेस है वो शिफ्ट हो चुका है। पहले बेस बहुत छोटा था, रेवेन्यू बहुत छोटा था, प्रॉफिट बहुत छोटा था, अब यहाँ पे बड़ा प्रॉफिट और बड़ा रेवेन्यू आता है तो बेस शिफ्ट हो चुका है। तो थोड़े दिन ये सेचुरेट रहेगा, उसके बाद में फिर से यहाँ पे चा, चाल आएगी। यहाँ पे आप देख सकते हो कि 6 से 8 महीने की करेक्शन थी, उसके बाद में फिर से ये मार्केट जब निकला तो पीछे नहीं मुड़ के देखा था। वापस आप देख सकते हो कि काफी अच्छी तेजी हो रही है और ये यहाँ पे एक करेक्शन मोड के अंदर आया है, तो ये करेक्शन करेगा। इसका मीनिंग ये नहीं है कि ये यहां से एकदम खत्म हो जाएगा। इसके बाद में आप देखोगे कि यहाँ पे आरबीआई की जो पॉलिसी आने वाली है उसके अंदर यहाँ पे इंटरेस्ट रेट कट कब स्टार्ट होता है, तो लेकिन ये स्टार्ट होना बाकी है। तो सबसे बड़ा ट्रिगर यही होगा कि इंटरेस्ट रेट के अंदर कट आए, और जब कट आएगा तो उससे पहले ये मार्केट सेचुरेट करके सब लोगों को क्या डरा करके बाहर निकलवा देगा, और जब बाहर निकल जाएंगे तब लोग यहां पे क्या करेंगे, एंट्री लेंगे। तो ये यहाँ पे सिर्फ डराने का काम है। आपको मैं बताना चाहता हूं, आप अब अभी तक आपने जो मिड कैप है, ठीक है, मिड कैप और स्मॉल कैप के जो स्टॉक्स हैं या फिर कोई भी स्टॉक्स हैं, ठीक है, उनके अंदर सेल नहीं किया है ना, तो अभी आपको क्या करना चाहिए, होल्ड करना चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे 20% से 40% की कई स्टॉक्स के अंदर गिरावट हो चुकी है, तो अभी आपको होल्ड करना चाहिए। अगर आपके पास अच्छे स्टॉक्स हैं, अगर खराब स्टॉक्स हैं तो आपको यहां पे उनके अंदर से निकलना चाहिए। वैल्यूएशन की जो प्रॉब्लम थी वो सॉर्ट आउट हो रही है, क्योंकि मार्केट के अंदर इतनी गिरावट हो गई तो वैल्यूएशन ऑलरेडी सेटल हो जाते हैं, ठीक है। तो वो चीज आपको नहीं डरनी घबरानी है, मार्केट के अंदर वो सेटल हो चुके हैं, तो अभी आपको यहां पे उनके अंदर होल्ड करना चाहिए। यहां पे एक चीज मैं बोलूंगा, आपको एसआईपी करनी है, स्टॉक्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करना है या फिर म्यूचुअल फंड के अंदर करना है, वो आप कंटिन्यू कर सकते हो। अभी लेने का टाइम है, अब नहीं बेचने का टाइम है, ये चीज आपको यहां पे ध्यान रखनी चाहिए, ठीक है। बाउंस आएंगे उसके बाद में फिर प्रॉफिट बुक करो, फिर से नीचे आएगा तो वापस लेना, तो वो चीज आपको यहाँ पे ध्यान में रखनी है। तो यहाँ पे सब जो चीजें चल रही है मैंने आपको बता दिया है। कल के लिए जो लेवल है वो आपके सामने मैं रख देता हूं, ठीक है। 15 मिनट का जो यहाँ पे चार्ट है वो हम ओपन कर लेते हैं और 15 मिनट के चार्ट पे यहाँ पे हमने एक बार क्या करते हैं, जो लेवल है वो भी लगा लेते हैं। तो बैंक सॉरी यहाँ पे Nifty का यहाँ पे जो लेवल है वो कल के लिए मैंने लगा लिए हैं। आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो सेकंड लास्ट कैंडल है आज की, उसको यहाँ पे हाई एंड लो मार्क कर लेना है। हाई है 24,520 का और लो आपको मार्क कर लेना है 24,450 का। यहाँ पे कंडीशन बनेगी, या तो ये रेंज के अंदर ही ओपन होकर के रेंज बना करके ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन देगा, या फिर ये क्या करेगा अपसाइड में या फिर डाउन साइड के अंदर ओपनिंग देगा। तो अपसाइड में ओपनिंग देता है तो यहाँ पे भी रेंज बनने देनी है, उसका ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन देखना है। यहाँ पे भी रेंज बनने देनी है, उसका ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन देखना है। लेकिन यहाँ पे ओपनिंग देने के बाद में ये पुल बैक लेकर के ब्रेकआउट देता है तो आप बाइंग कीजिए। यहाँ पे ओपनिंग के बाद में ये बाउंस लेकर के ब्रेकडाउन देता है तो आप सेल कीजिए। अब यहाँ पे नेक्स्ट और जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस है, ठीक है, वो आपके सामने मैं लगा देता हूं क्योंकि वो काफी अच्छे तरीके से काम करते हैं। तो 24,520 के बाद में चौबीस हजार पांच सौ छिहत्तर, सॉरी चौबीस हजार पांच सौ पचहत्तर है ये, चौबीस हजार छह सौ पैंतीस, चौबीस हजार छह सौ पचासी, चौबीस हजार सात सौ तीस, चौबीस हजार सात सौ पैंसठ, चौबीस हजार आठ सौ, चौबीस हजार आठ सौ पचास, ये हमारे रेजिस्टेंस हो गए। सपोर्ट की बात करें तो चौबीस हजार चार सौ पचास, चौबीस हजार चार सौ, चौबीस हजार तीन सौ पचास, चौबीस हजार तीन सौ, चौबीस हजार दो सौ पचास, चौबीस हजार दो सौ, चौबीस हजार एक सौ पैंसठ, चौबीस हजार एक सौ, ये हमारे सपोर्ट एरियाज होने वाले हैं। तो यहाँ पे Nifty की बात हो गई। अब bank nifty के अंदर आप देखोगे तो ये यहाँ पे इस वाली ट्रेंड लाइन का सपोर्ट ले रहा है, आपको पता है। इस वाली ट्रेंड लाइन से सपोर्ट लेकर के अप साइड में गया, फिर से नीचे आया, फिर अप साइड, फिर नीचे, फिर अप साइड, फिर से नीचे, फिर अप साइड बनी, फिर से ये नीचे। लेकिन इसके अंदर सबसे बढ़िया बात यह है कि यहाँ पे ट्रेंड अपसाइड का ही है, ठीक है, न्यू हायर हाई बना रहा है, लेकिन लोस को, प्रीवियस लोस को कट नहीं कर रहा है। अब ये अगर इसको कट करता है तो नीचे में ये ट्रेंड लाइन हमारा सपोर्ट एरिया बनेगी। लेकिन आपको सावधानी रखनी है कि ये ब्रेकडाउन कर गया ना तो फिर ये ज्यादा नीचे आने वाला है। लेकिन आपको ये ध्यान होना चाहिए कि अभी ये सपोर्ट एरिया में है, यहाँ पे सपोर्ट मिला है, यहाँ पे सपोर्ट मिला है, तो यहाँ पे नीचे आएगा थोड़ा इंटरडे में, लेकिन यहाँ से सपोर्ट लेकर के अपसाइड बन सकती है, तो वो चीज इसके अंदर हो सकती है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। अब इसके भी जो कल के लेवल हैं वो आपके सामने 15 मिनट के चार्ट के ऊपर मैं लगा देता हूं। तो यहाँ पे 15 मिनट के चार्ट के ऊपर जो लेवल है bank nifty के वो मैंने लगा दिए हैं। अब एक बार मैं थोड़ा सा इनको आपको बता भी देता हूं। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे लास्ट 15 मिनट की कैंडल का हाई लो मार्क कर लेना है। यहाँ पे 51,325 हाई है एंड 51,175 ये लो है, ठीक है, 175, ठीक है। इसके अंदर भी तीन कंडीशन, या तो ये रेंज में ओपन होगा या फिर यहाँ पे गैप अप या फिर गैप डाउन ओपन देगा, ठीक है।
अप साइड में या डाउन साइड में। सेम इसमें भी एक रेंज बनने देनी है, उसका ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन, रेंज बनने देनी है, उसका ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन। अगर यहाँ पे ही ओपन होकर के ये पुल बैक लेकर के क्या करता है, ब्रेकआउट देता है तो आप बाइंग कीजिए। यहाँ पे ओपन होकर के क्या करता है, ये बाउंस लेकर के ब्रेकडाउन करता है तो आप सेल कीजिए। अब इंपॉर्टेंट, अगर ये ऊपर में निकलता है तो सबसे पहला रेजिस्टेंस ये वाला, उसके बाद में ये वाला, ये वाला, ये वाला, उसके बाद में ये और ये, ये हमारे रेजिस्टेंस एरियाज होंगे। यहां से ब्रेकडाउन करता है तो ये, उसके बाद में ये, और उसके नीचे और भी लेवल्स हैं, लेकिन यहाँ पे मैंने लिख दिया है 51,325, 51,425, 51,575, 51,675, 51,775, 51,900 and 52,025, 52,150, 52,375, 52,575, ये हमारे रजिस्टेंस एरियाज हो गए। सपोर्ट की हम बात करें तो 51,175, 51,000, 50,900 and 50,775, 50,625, 50,400 and 50,200 and ये हमारे यहाँ पे सपोर्ट एरियाज हैं। तो यहाँ पे हमने bank nifty और जो Nifty है दोनों के important support and resistance areas की बात कर ली है। साथ में मैंने आपको जो 90% एंड जो 10% का रेशियो था वो बता दिया है। जो mid cap and small cap है, ठीक है, उनके अंदर आपको क्या करना है वो आपको बता दिया है। इन्वेस्टमेंट के लिए आपको क्या करना है वो मैंने आपको बता दिया है। तो सभी चीजें हमने डिस्कस कर ली है। आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डीमैट अकाउंट आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.